जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, इंडिया के aircraft carrier और फ्यूचर सबमरीन को लेके दो बड़े और महत्वपूर्ण अपडेट आ रहा है, जिनमें सबसे पहला तो इंडिया के फ्यूचर aircraft carrier को लेके यूके द्वारा भारत के साथ कोलैबोरेशन को बढ़ाने के लिए एक तरफ जहां पे प्रयास किया जा रहा है, तो वहीं पे सबमरीन के सेक्टर में सुपर कलवेरी नामक एक सबमरीन का भी जिक्र बहुत जोर शोर से किया जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंडिया के फ्यूचर aircraft carrier और फ्यूचर सबमरीन के बारे में ही बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही के कुछ खबरों में बताया जा रहा है कि यूनाइटेड किंगडम की तरफ से भारत के साथ अपने कोलैबोरेशन को बढ़ाने के लिए प्रयास किया जा रहा है ताकि क्वीन एलिजाबेथ aircraft carrier के कॉन्सेप्ट को लेकर भारत के साथ आगे बढ़ा जा सके। आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से इंडिया के फ्यूचर aircraft carrier मतलब INS Vishal को लेके ये बात भी चर्चा में था कि संभावित इस aircraft carrier के लिए भारत द्वारा यूनाइटेड किंगडम का भी मदद लिया जा सकता है। इवन तब खबर यह भी आया था कि भारत के कुछ उच्च अधिकारी यूनाइटेड किंगडम के विजिट में भी गए थे, जहां पे प्रिंस ऑफ वेल्स मतलब queen Elizabeth class aircraft carrier के जो दूसरा aircraft carrier है उसके कंस्ट्रक्शन साइट का भी विजिट किया गया था। इवन यूनाइटेड किंगडम की तरफ से भी अपने aircraft carrier के डिजाइन के ऑफर किया जा चुका था और यह भी बताया जा चुका था कि क्वीन एलिजाबेथ क्लास के aircraft carrier के एक कैटेपुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम वेरिएंट भी है। जबकि इस साल जब खबर यह आया कि Indian Navy द्वारा aircraft carrier से ज्यादा प्रायोरिटी अपने न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों की तरफ दिया जाएगा और संभावित तीसरा aircraft carrier मतलब INS Vishal के प्रोजेक्ट को कुछ सालों के लिए डिले किया जाए। पर अब फिर से aircraft carrier के इस मुद्दे को बल तब मिला जब यूनाइटेड किंगडम की तरफ से किए जाने वाले इन प्रयासों का खुलासा हुआ। दोस्तों, खबरों में यह है कि UK India बिजनेस काउंसिल मतलब यूके आईबीसी के तरफ से भारत के साथ सबमरीन, जहाज और अन्य नेवल सेक्टरों में कोऑपरेशन को मजबूत करने का इंटेंशन दिखाया जा रहा है। खास करके Indian Navy के आवश्यकताओं को देखते हुए यूके भारत के साथ कोलैबोरेशन को मजबूत करना चाहता है। और दोस्तों, इन बातों का खुलासा यूके आईबी के 2021 के एडवोकेसी रिपोर्ट में खुलासा किया गया, जहां पे 12 अप्रैल के रिपोर्ट के मुताबिक काउंसिल के तरफ से भारत के प्राइवेट और स्टेट ओन डिफेंस शिपयार्ड के साथ कोलैबोरेशन को मजबूत करने का प्रयास किया जा रहा है ताकि अपॉर्चुनिटी को आजमाया जा सके। और इसमें भारत के हर तरीके के प्राइवेट सेक्टर अंडरटेकिंग और शिपयार्ड शामिल है और कोलैबोरेशन के तहत जहाज, submarine, electronic propulsion system, indigenous carrier development और हथियार और सेंसर शामिल है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में aircraft carrier से पहले इंडिजीनियस एसएसएन को जो तरजीह दिया जा रहा है उसका कतई ये मतलब नहीं है कि इंडिया अपना तीसरा aircraft carrier की तरफ आगे नहीं बढ़ेगा, बल्कि इसका असल मकसद यह है कि aircraft carrier से पहले संभावित Indian Navy में इंडिजीनियस न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को शामिल किया जाए और जो aircraft carrier को लेके सोच विचार किया जा रहा था उसे संभावित कुछ साल और डिले किया जाए। दोस्तों, इंडिया जो अपना तीसरा aircraft carrier बनाना चाहता है वह असल में एक साठ से पैंसठ हजार टन के भारी भरकम aircraft carrier होगा, जिसमें कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम के साथ साथ एडवांस अरेस्टिंग गियर और अन्य आधुनिक aircraft carrier के इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया जाए। यूनाइटेड किंगडम की तरफ से अपने aircraft carrier के डिजाइन मतलब क्वीन एलिजाबेथ क्लास के aircraft carrier के डिजाइन के पेशकश भारत को किया जा चुका था, जबकि इसमें भी सबसे बड़ा मुश्किल यह है कि भारत जहां पे aircraft carrier में कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टमों को लैस करना चाहता है तो वहीं पे यूके के aircraft carrier में ना ही कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम है और ना ही अरेस्टिंग गियर है। यहाँ पे स्की जंप रैंप का इस्तेमाल किया गया है, जबकि किसी तरीके का कोई भी अरेस्टिंग वायर नहीं होने की वजह से इस aircraft carrier के ऊपर सिर्फ एफ थर्टी फाइव जैसे वर्टिकल टेक ऑफ और वर्टिकल लैंडिंग एयरक्राफ्टों को ही लैंड कराया जा सकता है। भारत की आवश्यकता जहां पे इससे पूरा डिफरेंट है और भारत इस तरीके के aircraft carrier को अपने बेड़े में शामिल नहीं करना चाहता है, तो वहीं पे यूके का यह भी कहना है कि यूके का भी पहला डिसीजन के तहत aircraft carrier में कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम और अरेस्टिंग गियरों को लैस करना था, पर बजट के इशू की वजह से इसे यूके द्वारा रद्द किया गया और यूके के पास इसका एक ऑल्टरनेटिव डिजाइन भी है जिसमें अरेस्टिंग गियर और कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम लैस है। इवन भारत की आवश्यकताओं को देखते हुए यूके अपने डिजाइन में तब्दीली भी कर सकता है और फिलहाल aircraft carrier के कोलैबोरेशन को भी आगे बढ़ाने के लिए यूके की तरफ से प्रयास किया जा रहा है। दोस्तों इवन आपके जानकारी के लिए मैं ये भी बता दूं कि इंडिया को अपना तीसरा aircraft carrier का आवश्यकता कितना है इसके बारे में पहले भी navy के चीफ एडमिरल करमबीर सिंह के तरफ से जानकारी दिया जा चुका है। उनके बयान के मुताबिक इंडिया को तीन aircraft carrier की आवश्यकताएं है ताकि सदैव दो कोस्टल रीजन में दो aircraft carrier तैनात रह सके, जबकि तीसरा aircraft carrier इस समय के अंतराल में रिपेयर, ओवरहॉलिंग और मेंटेनेंस के लिए बेस में रह सके। पर दोस्तों चाइना के बढ़ते हुए कदम और एग्रेसिव बिहेवियर को देखते हुए इंडिया द्वारा फिलहाल इंडिजीनियस एसएसएन के ऊपर ज्यादा फोकस लाया गया है ताकि इसका इस्तेमाल करते हुए चाइना को इंडियन ओशन के अंदर प्रवेश से रोका जा सके। फिलहाल अगर Indian Navy के फ्लीट को देखा जाए तो एक एक्टिव ऑपरेशनल aircraft carrier है जिसे हम आईएनएस विक्रमादित्य के नाम से जानते हैं, जबकि दूसरा aircraft carrier के बेसिन ट्रायल संपूर्ण हो चुका है और जल्द ही सी ट्रायल शुरू किया जाएगा और इसे हम INS Vikrant के नाम से जानते हैं। संभावित साल के अंत तक या अगले साल के शुरुआत में इसे Indian Navy के हवाले कर दिया जाएगा और ये एक स्की जंप और अरेस्टिंग वायर वाला aircraft carrier है। दोस्तों अब चलिए हमारे दूसरे अपडेट मतलब सुपर kalvari class submarine के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि प्रोजेक्ट 75 आई के तहत भारत छह डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है। भारत के इस टेंडर को हासिल करने के लिए दुनिया के बड़े बड़े देशों के कंपनियों द्वारा प्रयास चलाया जा रहा है, जिनमें साउथ कोरिया के कंपनी से शुरू करके रशिया और जर्मनी से शुरू करके फ्रांस के कंपनी तक शामिल है। फ्रांस के द्वारा जहां पे प्रोजेक्ट 75 के टेंडर को सक्सेसफुली हासिल करने के बाद भारत में ही इस प्रोजेक्ट के तहत फ्रेंच स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन को kalvari class के नाम से बनाया जा रहा है, तो वहीं पे फ्रांस दूसरे प्रोजेक्ट को भी अपने हिस्से में करने के लिए भरपूर प्रयास कर रहा है। दोस्तों एक तरफ अगर देखा जाए तो प्रोजेक्ट 75 आई के सबमरीनों के टेंडर को हासिल करने के लिए फ्रांस द्वारा जिस तरीके का प्रयास किया जा रहा है, संभावित इतना एग्रेसिव रूप में कोई भी देश या कोई भी कंपनी के द्वारा प्रयास नहीं चलाया जा रहा है। फ्रांस के प्रयास के तहत फ्रांस द्वारा कई सारे ऑफर भारत को किया जा चुका है, जिनमें बराकुडा क्लास के नॉन न्यूक्लियर सबमरीन से शुरू करके स्कॉर्पियन क्लास के डिजाइन के बेस पे सुपर स्कॉर्पियन या सुपर कलवेरी तक शामिल है। और दोस्तों यहाँ पे अब सवाल यह है कि अगर Indian Navy के आवश्यकताओं को स्कॉर्पियन क्लास मतलब kalvari class के द्वारा अगर ऑलरेडी पूरा किया जा पा रहा है तो प्रोजेक्ट 75 में ऐसा क्या तब्दीली है जिसके वजह से इसमें इतना अपग्रेडेशन का आवश्यकता है। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि प्रोजेक्ट 75 आई में प्रोजेक्ट 75 के तुलना में ज्यादा आधुनिक और ज्यादा बड़े आकार के सबमरीनों को शामिल करना है। Indian Navy के रिक्वायरमेंट के मुताबिक प्रोजेक्ट 75 आई के सबमरीन 3000 टन के वजन वाला सबमरीन हो सकता है, क्योंकि इसमें कई एडिशनल फीचर्स को जोड़ा जा चुका है, जिनमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम से शुरू करके वर्टिकल लॉन्चिंग मिसाइल सिस्टम तक शामिल है। मतलब एडिशनली सबमरीन में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को ऐड किया जाएगा, जो सबमरीन के आकार को तो बड़ा करेगा ही, साथ में सबमरीन के वजन को भी भारी करेगा। और इसी आवश्यकताओं को देखते हुए फ्रांस की तरफ से अपने स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन को मॉडिफाई करने का बात कहा गया और एक 3000 टन के भारी भरकम सुपर स्कॉर्पियन या सुपर कलवरी का बात कहा गया। दोस्तों, भारत द्वारा ऑलरेडी अपने fuel cell based air independent propulsion सिस्टमों का डेवलपमेंट किया जा चुका है, जिसे भारत की तरफ से कलवरी क्लास के सबमरीनों में भी जोड़ा जाएगा। संभावित इसे पहले मेजर रिफिट के दरमियान सबमरीनों में ऐड किया जाए, जबकि प्रोजेक्ट 75 आई में ये शुरुआत से ही रहेगा। दोस्तों, सुपर कलवेरी क्लास के सबमरीनों में जिन नए फीचरों का बात कहा जा रहा है, उनमें एआईपी सिस्टमों के अलावा आठ मिसाइलों को लॉन्च करने का कैपेबिलिटी होगा, जिनमें चार सेल वाला वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को भी इंस्टॉल किया जाएगा। फिलहाल एक कलवेरी क्लास के सबमरीन के लंबाई 66.4 मीटर है, जबकि इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम और एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को जोड़ने के बाद संभावित इसका लंबाई 100 मीटर तक हो जाए। इवन ये 3000 टन के वजन के आसपास भी हो सकता है। दोस्तों, बताया जा रहा है कि इंडिया द्वारा अपने प्रोजेक्ट 75 आई सबमरीनों में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों के तहत BrahMos submarine launch cruise missile और Nirbhay subsonic submarine launch cruise मिसाइलों को ऐड करना है। फिलहाल प्रोजेक्ट 75 आई के स्टेटस को अगर देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि फिलहाल सबमरीनों के लिए फॉरेन कंपनियों में से किसी एक कंपनी का चयन करना है, जबकि पिछले साल भारत के द्वारा दो इंडियन कंपनियों का चयन ऑलरेडी किया जा चुका है। दोस्तों, इस टेंडर में जो फॉरेन कंपनी शामिल है उसमें जर्मनी के थिसेनक्रुप मरीन सिस्टम, रशिया के रूविन डिजाइन ब्यूरो, स्पेन के नेवेंशिया, फ्रांस के नेवल ग्रुप और साउथ कोरिया का Daewoo ship building and marine engineering शामिल है। भारत के जो दो कंपनियों को चुना गया है उनमें प्राइवेट ओन एलएनटी कंपनी और government own Mazagon dockyard limited शामिल है। दोस्तों, भारत के इन दोनों कंपनियों में से किसी एक कंपनी को ये छह सबमरीन बनाने का कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, जबकि इन दोनों कंपनियों द्वारा किसी एक फॉरेन कंपनी के साथ मिलकर अपने कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाना पड़ेगा। इवन दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के अगर करंट स्टेटस को देखा जाए तो भारत द्वारा कई सारे इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट का बात कहा जा रहा है, जिनमें भारत का खुद का लिथियम आयन बैटरी, पांच मेगावाट वाले electronic propulsion motor, diesel generator, air independent propulsion system, हथियार, सेंसर्स और सबमरीनों को बनाने के लिए स्पेशल ग्रेड के स्टील तक शामिल है। कुल मिला के माना जा रहा है कि भारत इसमें काफी ज्यादा हद तक इंडिजीनियस इक्विपमेंटों का इस्तेमाल करेगा, ताकि जल्द से जल्द अपना खुद का डिजाइन को लेके भी आगे बढ़ा जा सके और इंडिजीनियस डिजाइन के कन्वेंशनल डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को अपने बेड़े के लिए तैयार किया जा सके। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।